नमस्कार, एक बार फिर से मैं आप सभी के सामने उपस्थित हूँ एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ। आप जैसे कि सभी जानते हैं कि भारतीयों का विदेशों में डंका तो बजता ही रहता है, चाहे वो आप सीईओ ले लीजिए गूगल के सुंदर पिचाई की यदि मैं बात करूँ, ठीक है, या फिर अभी बहुत ज़्यादा चर्चा में चल रहे हैं कौन, अमेरिका में चल रहे हैं चुनाव और वॉइस प्रेसिडेंट के लिए एक वीपी है, उनको जो चुना जा रहा है उनकी वाइफ भी भारतीय हैं, तो इस वजह से वो बहुत ज़्यादा चर्चा में चल रहे हैं कि वो भारतीय हैं। ऋषि सुनक के बारे में यदि मैं बात कर लूँ तो उन्होंने हमें बहुत प्राउड फील करवाया, वो अलग बात है कि इस बार उनकी सरकार नहीं बनी। ठीक, चलिए अब बात कर लेते हैं यहाँ पर एक और प्राउड मोमेंट हम सभी के सामने है कि बिहार के जो जूते हैं उनका यूज़ किया जा रहा है रूसी सेना के द्वारा। हम रूसी सेना को वर्ल्ड की जो सबसे पॉपुलर एक टाइप की जो पावरफुल सेना होती है उनमें से एक मानते हैं। बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली सेना है रूसी की और वो भारत में निर्मित और स्पेशली बिहार के हाजीपुर की एक जगह है वहाँ से निर्मित जूते जो है उनका यूज़ कर रही है। ठीक है, तो अभी इस वीडियो पे मुझे सबसे पहले तो जो बिहार के लोग हैं उनके अटेंडेंस चाहिए कि बताइए आप बिहारी होने पे फील कर रहे हो, प्राउड फील कर रहे हो इस टाइम या नहीं कर रहे हो, क्योंकि ये आपके लिए बहुत बड़ा मोमेंट है कि आपके यहाँ की कोई वस्तु है, सामान है, वो इंटरनेशनल लेवल पर वो, वो भी रूसी सेना उसका यूज़ कर रही है, तो ये हमारे लिए एक बहुत ही प्राउड की बात हो जाती है। मेरा नाम है प्राची मिश्रा और sanskriti IAS के इस प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। वीडियो को डिटेल में देखेंगे, क्या क्या इसमें महत्वपूर्ण बिंदु हैं, इनको हम समझेंगे। ठीक है, चलिए news, how Russian army is marching in made in Bihar boots. ये है वो बूट्स जिनका यूज कौन करती है, रूसी सेना वर्तमान में यूज कर रही है। रूसी सेना हाजीपुर में निर्मित मेड इन बिहार जूतों का उपयोग कर रही है। तो अब कौन कौन हाजीपुर से हैं भाई, अटेंडेंस जरूर लगा करके जाना, ऐसे नहीं जानी है। ठीक है, बिहार का शहर हाजीपुर मुख्य रूप से अपने कृषि उत्पादन के लिए जाना जाता है। ठीक है, लेकिन इस टाइम ये विश्व स्तर पर प्रसिद्ध है, ट्रेंडिंग है भाई साहब बिहार, क्योंकि यहाँ पर यहाँ के जो जूते हैं उन्होंने अपनी एक अलग पहचान बना ली है। और रूसी सेना सुरक्षा की बात की जाती है, इन जो पूरी इंटरनेशनल आर्मी है ना उसमें पावरफुल आर्मी में गिनी जाती है आपकी रूसी सेना, वो लोग इसका यूज कर रहे हैं। आगे इनको बनाता कौन है, तो कॉम्पिटेंस एक्सपोर्ट्स नाम की लोकल कंपनी है, ये रूसी कंपनियों के लिए सेफ्टी शूज बनाती है। इसके साथ ही कंपनी इटली, फ्रांस, स्पेन और यूके के बाजारों के लिए लग्जरी बूट्स तैयार करती है, फुटवेयर तैयार करती है। ठीक है, और ये वहां पर क्या करती है, एक्सपोर्ट करती है। तो देखिए बिहार के जूते कहां कहां जा रहे हैं। ठीक, कंपनी ने पिछले साल 15 लाख जोड़े रूस पर एक्सपोर्ट किए थे। इनकी कीमत 100 करोड़ रुपए से भी ज्यादा थी। हाजीपुर संयंत्र यूरोपीय बाजार जैसे इटली, फ्रांस, स्पेन और ब्रिटेन को लग्जरी डिजाइनर व फैशन जूते निर्यात करता है। तो किसने सोचा होगा जो हाजीपुर है बिहार को यदि मैं बात करूं तो वर्तमान में ऐसे देखा जाता है कि वहां पर इंफ्रास्ट्रक्चर की थोड़ी सी कमी है।
लेकिन यदि इसी तरीके से आप देखो छोटी छोटी कंपनीज इस तरह कार्य करती नहीं तो वो दिन दूर नहीं है जब बिहार अपना इकोनॉमिकल तौर पर अपना अस्तित्व भी स्थापित करेगा और पूरे भारत में आप देखोगे उसका नाम भी अच्छे लेवल पर लिया जाए। क्योंकि अभी यूपी और बिहार को लोग क्या कहते हैं कि यहाँ से सबसे ज़्यादा लेबर जो हैं वो अदर अदर स्टेट में मौजूद है, जो कि बिल्कुल सही है। मजदूर आप देखोगे तो आपको यूपी बिहार के ही मिलेंगे ऑल ओवर द इंडिया में, ठीक है। लेकिन ये भी बात सही है कि सबसे ज़्यादा जो आईएएस और पीसीएस निकलते हैं वो भी यूपी और बिहार से ही निकलते हैं। तो हम इतने स्ट्रगल, इतना मेहनत हमें करनी आती है तो ऑफकोर्स हम क्या है अपनी पहचान तो कहीं पर भी बना सकते हैं। आगे बात करते हैं रूसी सेना के लिए सेफ्टी शूज़ की जो आवश्यकता है इसके बारे में रॉय कहते हैं कि उनकी डिमांड होती है, जो रूसी सेना होती है वो कैसे जूते पहनती है, उनको पसंद है हल्के और फिसलन रोधी जूते। रूस में आप देखोगे ग्लेशियर्स, ठंड का बहुत ज़्यादा मौसम रहता है, तो इस वजह से माइनस फोर्टी डिग्री के सेल्सियस में उनको जूते पहनने होते हैं। तो ऐसे जूतों का निर्माण हाजीपुर में बहुत अच्छे तरीके से होता है। भारत इन जूतों का निर्माण बहुत अच्छा करता है, तो इस वजह से वो यहाँ से क्या करते हैं, एक्सपो इम्पोर्ट करते हैं जूते। इसके साथ ही वो सोल में विशेषताएं डिमांड करते हैं कि उनका सोल कैसा होना चाहिए। ये माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस जैसे एक्सट्रीम मौसम की स्थिति का सामना करने में सक्षम है जो जूते भारत से भेजे जा रहे हैं, और हम इन स्थितियों को ध्यान में रखते हुए सेफ्टी शूज बनाते हैं रूसी सेना के लिए, ठीक है। रोजगार के पहलू पर बात करते हुए रॉय ने बताया, जो इन कम, इस कंपनी के मालिक हैं, कि कंपनी में एमडी दिनेश प्रसाद की महत्वाकांक्षा बिहार में एक विश्व स्तरीय कारखाना बनाने की है। इंटरनेशनल लेवल का कारखाना इन फ्यूचर बिहार में आपका क्या हो सकता है, आ सकता है। राज्य में रोजगार से इसे योगदान मिलता है। साथ ही साथ यहाँ पे बताया गया कि हम कर्मचारियों को अधिकतम रोजगार देने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। 300 कर्मचारियों में से 70% इस टाइम महिलाएं शामिल हैं, तो महिला सशक्तिकरण, महिला रोजगार को भी बढ़ावा मिल रहा है। कंपनी ने पिछले 15 लाख जोड़े यहाँ पर एक्सपोर्ट किए हैं पिछले साल, जिनकी कीमत जैसे मैंने 100 करोड़ थी, और लक्ष्य अगले साल इसे 50% तक बढ़ाने का है, ठीक। तो ये तो थी हमारी इंपॉर्टेंट चीज़ जिस पर हमने डिस्कशन किया, और जैसे मैंने बताया कि बहुत ही महत्वपूर्ण बिंदु हो जाता है बिहार की दृष्टि से यदि मैं देखूँ, ठीक है। मैं किसी अदर स्टेट की बात नहीं कर रही हूँ, लेकिन बिहार के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो हमेशा प्राउड फील करना कि आप बिहार से हो। और कभी कई बार मैं देखती हूँ कि जो बिहार के लोग होते हैं वो अगर किसी समाज में बैठे हैं तो उनकी लैंग्वेज को लेकर के बहुत ज़्यादा मजाक बनाया जाता है। I am not Bihari, मैं बिहार से नहीं हूँ, मैं यूपी से हूँ, यूपी में भी मैं कानपुर से हूँ। तो बट बिहार के लोगों को मैंने हमेशा पाया they are very sweet, they are very intelligent, they are very you know attentive. हर एक चीज़ को आप देखोगे, UPSC के अंदर बात करूँ तो उनमें इतनी क्षमता होती है कि वो बहुत अच्छे से प्रिपेयर कर लेते हैं अपनी चीज़ों को, बहुत अच्छे से पढ़ लेते हैं, दे आर स्मार्ट. तो हमेशा आपको कभी ये फील नहीं करना है कि मेरी ये लैंग्वेज है, मुझे मेरा मजाक उड़ाया जाए। ऑलवेज फील प्राउड, चाहे आप किसी भी स्टेट, डिस्ट्रिक्ट, पिछड़े से पिछड़े गाँव से आ रहे हो, आप अपने अंदर हमेशा विश्वास रखिए कि मैं इंपॉर्टेंट हूँ, मैं यहाँ पर इस पूरे माहौल में मेरी ही सिर्फ महत्वता है, दैट्स इट, ठीक। तो इसी के साथ मैं वीडियो को एंड करती हूँ यहाँ पर, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much.